अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैंने बनाए हैं आलू और मटर के समोसे, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब कुरकुरे हैं। तो इसमें डलता है, आज फिर मैंने एक सीक्रेट मसाला इस्तेमाल किया है, उसकी रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। चलें पहले आप ये आलूओं को शॉर्ट देख लें, ये आलू उबल रहे हैं। उसके बाद जनाब ये है सीक्रेट मसाला। एक टेबल स्पून सूखा धनिया, एक टेबल स्पून ज़ीरा और 10 से 12 ड्राइड चिली। इनको ड्राई रोस्ट करके मोटा मोटा पीस लें। अब हम बना लेते हैं अपना डो। आधा किलो मैदा है और उसके अंदर मैंने एक चमची अजवाइन डाली है और डेढ़ टेबल स्पून नमक डाला है। इसको पहले ड्राई मिक्स कर लेना है, उसके बाद हम इसको गूंदेंगे। मैंने लिया है मेल्टेड घी, या आप बटर भी डाल सकते हैं। ऑयल से भी बनते हैं लेकिन ऑयल से वो रिज़ल्ट नहीं आता। तो यहाँ पे मैंने मेल्टेड घी ऐड कर दिया है और उसको मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। घी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हमने आ, मल लेना है, यानी कि इसके अंदर लम्प्स ना रहें बिल्कुल भी। बचा हुआ घी भी मैंने डाल दिया है। अब इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ और हाथों की मदद से इसको हमने मल लेना है ताकि बीच में बिल्कुल भी कोई भी लम्प्स ना रहें। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के नीम गर्म पानी लेना है। नीम गर्म पानी लेके मैंने इसको गूंदा है और अच्छी तरह से मिक्स किया है। इसका बिल्कुल सख्त डो बनाना है, नरम नहीं बनाना, नहीं तो समोसे फिर बिल्कुल एक पापड़ी जैसे बन जाते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसको अच्छे से गूंद रही हूँ। उसके बाद आधे घंटे के लिए इसको ढक के रख देना है। उसके बाद हम इसकी पट्टियाँ तैयार कर लेते हैं। तो samosa पट्टी के लिए थोड़ा थोड़ा सा छोटा सा पेड़ा लेके उसको मैंने एक अच्छे से हथेली में ऐसे मल लेना है और उसके बाद इसकी गोल सी एक रोटी बनानी है। बिल्कुल राउंड शेप में होनी चाहिए और सब तरफ से इसको हमने बराबर बेलना है, कहीं से भी मोटी या पतली नहीं होनी चाहिए। तो देखें कैसी परफेक्ट गोल, सबसे ज़्यादा गोल जो बनी थी उसकी मैंने वीडियो शॉट आपको दिखाया है। वैसे तो बाकी भी गोल ही बनी थी, आप देख सकते हैं। तो घी लगाने की वजह से ये आपस में चिपकते नहीं हैं, लेकिन अगर आपने एक दूसरे के ऊपर तय लगानी है तो आप थोड़ा थोड़ा सा खुश्के वाला हाथ लगा सकते हैं। ये देखें सारी तैयार हो गई हैं। अब ज़रा सा खुश्का लगा के इसको हम काट लेते हैं। बीच में से इसको काट लेंगे। आधा किलो मैदे से आपके तकरीबन 25 से 28 समोसे तैयार हो जाते हैं। ये देखें बिल्कुल अलग हैं, चिपकी भी बिल्कुल भी नहीं है। ये खुश्का, हल्का सा खुश्का लगाने से इस तरह से बन जाती हैं। ये देखें मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी चिपकी भी नहीं है। तो ये हमारी तैयार हो गई। अब हम फिलिंग बना लेते हैं। सबसे पहले मैंने हरी मिर्च काटी है, ये मैंने ज़रा अच्छे से काट ली थी, इसके लिए मैंने इसका शॉर्ट लिया, बाकी किसी भी चीज़ की कटिंग का मैंने शॉर्ट नहीं लिया। तो कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल लेके उसके अंदर लहसुन और अदरक चॉप डाली है। हल्का सा सौते करना है, आग बिल्कुल भी तेज़ नहीं होनी चाहिए, जलना नहीं चाहिए।
तो थोड़ी देर के लिए इसको मैंने सौते किया है। उसके बाद बारीक हरी मिर्च और बड़ी हरी मिर्च मैंने ऐड कर दी है। इसको भी हल्का सा हम चम्मच चलाएंगे, बस बहुत ज़्यादा इसको हमने पकाना नहीं है, बस हल्की सी खुशबू आने तक मसाले डालेंगे। ये है कुटी लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच डालूँगी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक ज़्यादा भी डाल सकते हैं। उसके बाद नमक डाला है मैंने हस्ब ज़ायका, यानी कि एक चम्मच। उसके बाद मैं डालूँगी अपना सीक्रेट मसाला। ये आप समोसों में डालें, बहुत ही मज़ेदार बनेंगे समोसे। समोसे हर कोई बना लेता है, लेकिन वो टेस्ट जो आपको याद रहे वो आप ये डालेंगे मसाला, ज़रूर ट्राई करें। थोड़ा सा मैं लेमन डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने हरा धनिया डाला है क्योंकि बहुत ज़रूरी है। उसके बाद मैंने डाले हैं उबले हुए मटर। मटरों को भी हल्का सा बॉईल करना है और उसके बाद इस मसाले को हमने कर लेना है मिक्स। अब आग बंद कर देनी है और इसको हमने ठंडा होने के लिए रख देना है। जब इसकी हीट कम हो जाएगी, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा, उसके बाद हम इसकी फिलिंग करेंगे। चलें जी, अब हम बनाते हैं samosa पट्टी पकड़ी और हमने samosa तैयार करना है। राउंड वाला हिस्सा अपनी तरफ रख के सामने वाले हिस्से पे सिर्फ पानी लगाना है और इसकी शेप बनानी है। और इसके अंदर तकरीबन डेढ़ चम्मच हमने मसाला डाल देना है और इसको सील कर देना। सील करने के लिए लई बनाने की ज़रूरत नहीं है, पानी से भी अच्छे से सील हो जाता है, बिल्कुल भी खुलता नहीं है। तो ये देखें samosa तैयार हो गया है। अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। ऑयल को ज़्यादा हीट नहीं करना, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि इसमें फिर बबल्स बन जाते हैं एकदम और ये पापड़ी की शक्ल में आ जाता है। तो दरमियानी आंच पे इसको हम फ्राई करेंगे। चौथा samosa भी मैंने डाल दिया है। गोल्डन होने तक इसको हमने फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा भी गोल्डन नहीं करना क्योंकि ये निकालने के बाद भी काफ़ी देर तक हीट देते हैं और इसका कलर मज़ीद डार्क हो जाता है। तो ये देखें जब तक इस कलर में आ जाएंगे तब तक हमने इसको फ्राई करना है। Samosa रेडी हो चुका है। देखें कितना प्यारा कलर है और टेस्ट बहुत प्यारा है, बहुत मज़ेदार। तो समोसे हमारे रेडी हो गए हैं। ये देखें बहुत ही मज़ेदार हैं, आप ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से बहुत अच्छे कुरकुरे बनेंगे। अब एक प्लेट में मैंने तीन समोसे डाल लिए हैं। खाऊंगी तो मैं ज़्यादा, लेकिन मैंने फ़िलहाल दिखाने के लिए तीन ही डाले हैं। ये देखें कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है। उसके बाद मैं इसको दही के रास्ते रायते के साथ सजा रही हूँ ताकि आप लोगों को दिखने में अच्छा लगे। और ऊपर मैंने डिज़ाइन बना दिया है केचप का। तो इसको ट्राई करें। ये देखें अब कैमरे में ज़रा और करीब से देखें ताकि आपका भी फ़ौरन बनाने का दिल करे। ज़रूर बनाएं और मुझे भी बताएं कि कैसे बने हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली रेसिपी में मिलते हैं, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।